हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम नेक्स्ट प्रॉब्लम integration का। तो हमें जो गिवन क्वेश्चन है वो है कोसेक की power four x d x. तो यहाँ पे देखो कोसेक, ये कोसेक फंक्शन है, मैंने सी एस सी लिखा, कहीं पर सी एस सी लिखा था या कोसेक लिखो, एक ही बात है। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, पहले क्या करता हूँ, ये जो पावर फोर है इसको टू टू करके लिख लेते हैं, इस टाइप से लिख सकते हैं। इस तरह से इसको ब्रेक कर लिया। अब एक कोसेक स्क्वायर को हम वन प्लस कोट स्क्वायर लिख लेंगे, क्योंकि एक पाइथागोरन आइडेंटिटी होती है, पाइथागोरन आइडेंटिटी सबको पता होनी चाहिए कि कोसेक स्क्वायर एक्स जो होता है वो होता है one plus cot square x. ये पाइथागोरन आइडेंटिटी सबको पता है, तीन ही होती हैं, तीनों पता होनी चाहिए। इसी किसी एक को बस यहाँ पे पुट कर देंगे, किसी एक को। चलो सेकंड वाले को पुट कर देते हैं, फर्स्ट वाले को ऐसे ही रखते हैं। तो इसकी जगह लिख लेंगे one plus cot square x, one plus cot square x d x. यहाँ तक सबको बात समझ आई। अब क्या करेंगे, यहाँ से ध्यान से देखो, जो कोट का डेरिवेटिव है वो उसमें कोसेक स्क्वायर आता है, तो हमें सब्स्टिट्यूशन समझ आ गया यहाँ पे क्या इस्तेमाल होगा। हम यूज़ करेंगे u is equals to cot x. तो कोट का डेरिवेटिव कितना होता है, डेरिवेटिव होता है इसका negative cosec square x, cosec square x d x. मेरा जो तरीका अब तक की वीडियो में समझ आ, आ गया होगा कि मैं डी एक्स फाइंड करना प्रीफर करता हूँ। तो यहाँ से मैं डी एक्स फाइंड करूँगा पहले, उसके बाद ही सब्सटीट्यूट करूँगा। इतना आ गया। अब क्या करना है, इन दोनों सब्सटीट्यूशन को जहाँ पे कोट एक्स आ रहा है वहाँ पे यू लिख देंगे, और जहाँ पे डी एक्स आ रहा है वहाँ पे लिख देंगे d u over negative cosec square x. Cosec square की जगह तो कुछ एज्यूम नहीं करा, इसको एज इट इज लिखो।
यहाँ पे देखो वन प्लस कोट एक्स की जगह हमने माना है यू, तो यहाँ पे स्क्वायर आ रहा है तो यहाँ पे लिखेंगे यू स्क्वायर। आगे फिर डी एक्स है और डी एक्स की जगह है ये d u over negative cosec square x. कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे, जो टर्म्स कैंसिल होते हैं उनको कैंसिल कर दो, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। अब जो टर्म्स बचे हैं उनको बाहर लिख लेते हैं, इसको ऊपर किया। पहले ये नेगेटिव साइन को बहुत ही आस केयरफुली देखना, इसको मैं बाहर लिख लेता हूँ integration के, नेगेटिव वन प्लस और यू स्क्वायर डी यू। अब इसका integration कर दो, बस कुछ नहीं बचा इसमें। integration ऑफ वन, लेकिन हम कर रहे हैं विद रेस्पेक्ट टू यू, अगर यू के रेस्पेक्ट में कर रहे हो तो यू आएगा, ठीक है, यहाँ पे विद रेस्पेक्ट टू यू है ना, तो वन का integration आ जाएगा यू, एंड यू स्क्वायर का निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एक पावर ऐड कर देते हैं पावर रूल में, ए, वही से डिवाइड कर देते हैं, प्लस सी। इस नेगेटिव साइन को अंदर ले जाओ तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, सिंप्लीफाई कर रहा हूँ मैं, नेगेटिव साइन को अंदर ले आ रहा हूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा नेगेटिव यू नेगेटिव, और ये हो जाएगा u raised power three over three plus c. हमारा जो क्वेश्चन था गिवन क्वेश्चन, वो किसके टर्म्स में था, ध्यान से देखो, जो गिवन क्वेश्चन था वो एक्स के टर्म्स में था, तो आंसर भी आना चाहिए हमारा एक्स के टर्म्स में, ठीक बात है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो u की जगह हमने माना था कोट एक्स, उसी को यहाँ पे पुट कर देंगे, केवल एक ही सब्स्टिट्यूशन था, तो यहाँ पे लिख देंगे हम cot x cot x नेग माइनस पावर थ्री करनी है, ठीक है, क्योंकि u की पावर थ्री है तो यहाँ पर कोट की पावर थ्री ये हमारा आंसर आ जाएगा। डिवाइड बाय थ्री, क्योंकि डिवाइड बाय थ्री भी था पहले ऊपर से, प्लस सी। इस टाइप से निकालते हैं। जो गिवन क्वेश्चन था, कोसेक की पावर फोर का integration होता है negative cot x minus cot की power three x over three plus c. I hope आप लोगों को ये सब समझ आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि अगर इसी तरह से सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। आई होप आप लोगों को ये सब समझ आया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।